नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार अवकाश Calendar 2024 में हुआ संशोधन, D.El.Ed के आधार पर शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों के लिए आदेश जारी। खनन पुलिस के लिए बिहार सरकार ने 30 जनवरी तक मांगे आवेदन। पटना डोभी फोर लेन को लेकर हाईकोर्ट का नया आदेश। रोहित शर्मा को कप्तानी से हटाना मुंबई इंडियंस को पड़ा भारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार अवकाश Calendar 2024 में हुआ संशोधन। राजभवन के द्वारा विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में वर्ष 2024 के लिए जारी छुट्टी Calendar में संशोधन कर दिया गया है। बता दें कि संशोधन किए गए Calendar के अनुसार अब बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह, पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर, सिखों के पहले गुरु गुरु नानक देव और देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती पर वर्ष 2024 में छुट्टी रहेगी। ऐसे में अब वर्ष 2024 में कुल छुट्टियों की संख्या तिरानवे हो गई है, जिसमें से 30 दिन की गर्मी छुट्टी अवकाश के लिए है। मालूम हो कि वर्ष 2023 में कुल बानवे छुट्टी थी, जिसमें 30 छुट्टी गर्मी अवकाश था। बता दें कि राज्यपाल सचिवालय की ओर से महज 24 घंटे में 2024 के Calendar में संशोधन कर दिया गया है। training पर जाएंगे Bihar cadre के 19 IAS अधिकारी। बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी करते हुए यह जानकारी दी गई है कि Bihar cadre के 19 IAS अधिकारी को 29 अप्रैल से 24 मई 2024 तक training के लिए मसूरी जाना है। बता दें कि जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार जिन 19 IAS अधिकारी को training में जाना है उनमें कुंदन कुमार, पलका साहनी, अभय कुमार सिंह, मनीष कुमार, अजय यादव, दिवेश सेहरा, अश्विनी दत्तात्रेय ठाकरे, धर्मेंद्र सिंह, गोपाल मीना, जय सिंह, मनोज कुमार, संजय कुमार सिंह, आसीमा जैन, कार्तिकेय धनजी, मनोज कुमार सिंह, साकेत कुमार, सीमा त्रिपाठी, रमन कुमार और एम रामचंद्रू के नाम शामिल है। मालूम हो कि इन सभी 19 IAS अधिकारियों को training का शेड्यूल निर्धारित किया गया है। D.El.Ed के आधार पर शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों के लिए आदेश जारी। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा उन अभ्यर्थियों के लिए नोटिस जारी की गई है जिन्होंने बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल होने के लिए D.El.Ed के आधार पर आवेदन किया था। बता दें कि आयोग की ओर से जारी किए गए आदेश में कक्षा एक से पाँच और छह से आठ के teacher नियुक्ति के लिए जिन भी लोगों के द्वारा D.El.Ed के आधार पर आवेदन किया गया वे अभ्यर्थी माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का पालन करेंगे। इसके लिए उन्हें सोलह December यानी कि आज से अठारह December तक आयोग की वेबसाइट पर जाना होगा, जहां अभ्यर्थियों के द्वारा लॉगिन करने के बाद D.El.Ed से संबंधित जानकारी देनी होगी। इस दौरान अगर अभ्यर्थी के द्वारा अपनी जानकारी निर्धारित समय अवधि पर नहीं दी जाती है तो उसे सर्वोच्च न्यायालय की अवहेलना माना जाएगा और उनका अभ्यर्थित्व रद्द कर दिया जाएगा। Bihar Business Connect 2023 में इन इंडस्ट्री को लेकर हुए निवेश। बिहार की राजधानी पटना में आयोजित Bihar Business Connect 2023 global summit के दौरान कुल पचास हजार पाँच सौ तीस दशमलव चार एक करोड़ की निवेश प्रतिबद्धताएं एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। बता दें कि समिट में पचास हजार पाँच सौ तीस दशमलव चार एक करोड़ रुपए में से जनरल मैन्युफैक्चरिंग में इकतीस हजार तीन सौ चौरानवे दशमलव एक चार करोड़ रुपए निवेश किए गए। वहीं इसके अलावा फूड प्रोसेसिंग यूनिट में चौदह हजार पाँच सौ चौसठ दशमलव एक एक करोड़ रुपए, सर्विस इंडस्ट्री में तीन हजार एक सौ उन्यासी दशमलव आठ एक करोड़ रुपए, IT and ITs में सात सौ सत्रह दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपए और टेक्सटाइल व लेदर इंडस्ट्री में छह सौ चौहत्तर दशमलव आठ एक करोड़ रुपए का निवेश किया गया है। बता दें कि यह समिट पटना के ज्ञान भवन में आयोजित किया गया था। 15 दिसंबर को 11-12 के लिए हुई परीक्षा का पेपर और answer key जारी। अगर आप भी उन लोगों में हैं जिनके द्वारा दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती के लिए 15 दिसंबर को कक्षा 11 और 12 के लिए परीक्षा दी गई थी, तो ये खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से कक्षा 11-12 के लिए कुल 31 विषयों का प्रश्न पत्र और answer key जारी कर दिया गया है, जिसमें Hindi, Urdu, अंग्रेजी, संस्कृत, बांग्ला, Maithili, Magahi समेत कई विषय शामिल है। ऐसे में इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी बीपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर संबंधित विषय का प्रश्न पत्र और उनकी अंतिम उत्तर कुंजी डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि अभी कक्षा 11-12 की answer key के आधार पर आपत्तियां नहीं मांगी गई है। पटना डोभी फोर लेन को लेकर हाई कोर्ट का नया आदेश। पटना डोभी राजमार्ग का पचासी प्रतिशत काम पूरा हो चुका है, लेकिन लिंक रोड तैयार नहीं होने की वजह से वहां लोगों का आवागमन नहीं हो रहा। वहीं अब पटना गया डोभी नेशनल हाईवे निर्माण को लेकर पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के विनोद चंद्रन की अध्यक्षता वाली खंडपीठ के द्वारा दायर लोकहित याचिका पर सुनवाई करते हुए एनएचएआई को निर्देश दिया कि वह 19 जनवरी 2024 तक इस मामले पर अपनी स्थिति स्पष्ट करे। मालूम हो कि इससे पहले कोर्ट के द्वारा गया और जहानाबाद जिले के डीएम को निर्देश देते हुए कहा गया था कि वे सड़क निर्माण में आ रही बाधाओं को दूर करें। बता दें कि याचिकाकर्ता के अधिवक्ता मनीष कुमार के द्वारा कोर्ट को जानकारी देते हुए बताया गया कि सड़क निर्माण का पचासी प्रतिशत कार्य पूरा हो चुका है, लेकिन लिंक रोड नहीं बनने के कारण वहां लोगों का आवागमन नहीं हो पा रहा। ऐसे में जितनी दूर तक सड़क कार्य निर्माण पूरा हो चुका है, उतनी दूर तक सड़क व्यवस्था शुरू कर दी जाए। पूर्ण शराबबंदी वाले राज्य में 20 लाख की शराब जब्त। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश की जा रही। बता दें कि ताजा मामला बेलसर थाना क्षेत्र नगवा चनवर का है, जहां पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए ट्रक सहित कुल सात गाड़ियों से तीन सौ तीस कार्टून विदेशी शराब बरामद किया गया है, जिसकी कीमत बीस लाख रुपए बताई जा रही है। वहीं इस दौरान शराब तस्कर भागने में सफल रहे। इस बारे में थानाध्यक्ष सुनील कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि शराब माफियाओं को चिन्हित कर नौ व्यक्ति को नामजद अभियुक्त बनाया गया है और आठ व्यक्ति पर उनके उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करने की कार्रवाई की जा रही है।
खनन पुलिस के लिए बिहार सरकार ने 30 जनवरी तक मांगे आवेदन। राज्य में बालू खनन पर नकेल कसा जा सके, इसके लिए खनन पुलिस के गठन के लिए प्राथमिकता के आधार पर बिहार सरकार के द्वारा अभ्यर्थियों से 30 जनवरी 2024 तक आवेदन मांगे गए हैं। बता दें, खनन पुलिस पद पर नियोजन पहली बार में छह महीने के लिए होगा। ऐसे में अगर इस दौरान कार्य संतोषप्रद पाया जाता है तो अवधि बढ़ाई जा सकती है। मालूम हो कि खनन पुलिस का गठन सेवानिवृत्त सहायक पुलिस निरीक्षकों से किया जाएगा। संविदा पर नियुक्त कर्मी को मासिक मानदेय अंतिम वेतन में पेंशन की कटौती करने के बाद जो होगा वह देय होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार माइनिंग कॉरपोरेशन के अनुसार संविदा नियोजन के लिए अधिकतम उम्र सीमा पैंसठ वर्ष निर्धारित की गई है। इस नियुक्ति में आरक्षण के नियमों का पालन होगा। महाबोधि मंदिर पहुंचे दलाई लामा की विशेष पूजा अर्चना। आज यानी कि शनिवार की सुबह बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा अपने बोधगया प्रवास के दूसरे दिन महाबोधि मंदिर पहुंचे। बता दें कि वह सुबह के करीब सात पैंतालीस बजे बैटरी चालित ई रिक्शा से महाबोधि मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने भगवान बुद्ध के दर्शन किए और साथ ही बोधि वृक्ष के नीचे ध्यान लगाया। मालूम हो कि बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा के द्वारा महाबोधि मंदिर के गर्भगृह में विश्व शांति को लेकर पूजा अर्चना की गई। इस दौरान उनके सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। चप्पे चप्पे पर पुलिसकर्मियों की तैनाती की गई थी। बता दें कि उनकी सुरक्षा को लेकर त्रिस्तरीय व्यवस्था रखी गई है। मालूम हो कि बौद्ध धर्मगुरु को देखने के लिए तिब्बती मोनेस्ट्री के बाहर लोगों की कतार लगी हुई थी। उनतीस में ग्यारह नहीं घटा पाई प्रधानाध्यापिका से नाराज हुए KK Pathak. बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak बीते दिन की शाम चार चालीस बजे अचानक से भगवानपुर प्रखंड क्षेत्र के आदर्श उच्च एवं मध्य विद्यालय सराय पहुंच गए। ऐसे में उन्हें अचानक वहां देखकर शिक्षकों के होश उड़ गए। इस दौरान उन्होंने स्कूल का निरीक्षण किया और साथ ही कई कुव्यवस्था को लेकर निर्देश भी दिए। वहीं सबके अलावा KK Pathak के द्वारा इस दौरान विद्यालय की प्रधानाध्यापिका से सवाल पूछा गया कि उनतीस में से ग्यारह घटेगा तो कितना बचेगा, जिस पर प्रधानाध्यापिका सकपका गई। इसके बाद जब KK Pathak के द्वारा उनका नाम पूछा गया तो वह बोलने लगे कि सर कुछ कीजिएगा नहीं, और फिर इसके बाद अपना नाम बताया। झारखंड में इस दिन होगी सीएम नीतीश की जनसभा। 24 दिसंबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की वाराणसी में होने वाली रैली तो रद्द हो गई है, लेकिन अब बहुत जल्द ही वह झारखंड में जनसभा करेंगे। बता दें कि इसको लेकर बिहार सरकार के भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि झारखंड के रामगढ़ में 21 जनवरी को जेडीयू कार्यक्रम निर्धारित है। सीएम नीतीश कुमार इस चुनावी रैली को संबोधित करेंगे। उन्होंने कहा कि बनारस की रैली के लिए वहां का जिला प्रशासन अनुमति देने में आनाकानी कर रहा था, इसलिए रैली को तत्काल स्थगित कर दिया गया है, पर कार्यक्रम रद्द नहीं हुआ है। इसकी अगली तिथि जल्द ही घोषित होगी। बता दें कि झारखंड में सीएम नीतीश के जनसभा को लेकर पार्टी की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। सीएम नीतीश की रैली टलने पर कॉलेज ने खोली पोल। 24 दिसंबर को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र में रैली करने वाले थे, जिसे अब टाल दिया गया है। जिसके बाद जेडीयू के द्वारा यह आरोप लगाया जा रहा था कि वहां की सरकार के बुलडोजर के डर से कॉलेज के प्रिंसिपल के द्वारा रैली के लिए जगह नहीं दी गई। वहीं अब इस मामले पर रैली के लिए चयनित जगतपुर इंटर कॉलेज के प्रबंधक अजय शर्मा के द्वारा एक बड़ा खुलासा करते हुए कहा गया है कि मंत्री श्रवण कुमार से कोई मुलाकात नहीं हुई। उन्होंने कहा कि उन लोगों के द्वारा रैली को लेकर मौखिक वार्ता किया गया, लेकिन लिखित रूप से कुछ भी नहीं दिया गया। बुलडोजर चलाने को लेकर जो बात कही जा रही है वह सरासर झूठ है। वहीं कॉलेज के प्रिंसिपल के द्वारा बताया गया कि उनकी मंत्री श्रवण कुमार से न मुलाकात हुई है और न ही फोन पर बातचीत हुई है। उनके कुछ कार्यकर्ता कॉलेज के फील्ड का मुआयना करने आए थे। बीपीएससी परीक्षा में इंडिया से जुड़े सवाल पर सियासत शुरू। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा में इंडिया गठबंधन से जुड़े सवाल को पूछे जाने पर राजनीतिक गलियारों में सियासत शुरू हो गई है। एक तरफ जहां बीजेपी के द्वारा कहा गया कि शिक्षक भर्ती परीक्षा में इंडिया गठबंधन का फुल फॉर्म पूछा जाता है, ये क्यों नहीं बताते कि ये इंडिया गठबंधन नहीं बल्कि सारे घमंडियों का गठबंधन है जो चोरों की जमानत है, जो ईडी और इनकम टैक्स से बचने के लिए एकजुट हुए हैं। वहीं इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए जेडीयू के द्वारा कहा गया कि फुल फॉर्म पूछा जाना कहाँ गलत है, यह सब तो पूछा जाना चाहिए। किसी भी व्यक्ति का नाम पूरा पूछा जाता है, गाँव पूछा जाता है, पिताजी का नाम पूछा जाता है। ऐसे में कोई सवाल पूछा गया हो तो वह विद्यार्थी उसका जवाब देगा। भाजपा को इससे क्या मतलब है? भाजपा की तरफ से नौकरी नहीं देने का आरोप लगाते हुए जदयू नेता ने कहा कि लोग सिर्फ जुमलाबाजी करना जानते हैं, यह लोग कुछ करना जानते ही नहीं। रोहित शर्मा को कप्तानी से हटाना मुंबई इंडियंस को पड़ा भारी। 19 दिसंबर 2023 को आईपीएल के 17वें सीजन के लिए होने वाले मिनी ऑक्शन से पहले मुंबई इंडियंस के द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है, जिसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ रहा है। दरअसल मुंबई इंडियंस के द्वारा टीम के कप्तान रोहित शर्मा को कप्तानी से हटाकर हार्दिक पांड्या को टीम की जिम्मेदारी दे दी गई है। ऐसे में मुंबई इंडियंस की जमकर आलोचना हो रही है। बता दें कि रोहित शर्मा से टीम की कप्तानी ली जाने के बाद मुंबई इंडियंस के इंस्टाग्राम अकाउंट से लगभग डेढ़ लाख से ज्यादा लोगों के द्वारा अनफॉलो कर दिए गए हैं। बता दें कि पहले जहां जब टीम के कप्तान रोहित शर्मा थे उस दौरान मुंबई इंडियंस की फॉलोअर्स 14 प्लस थे, लेकिन अब 12.9 लाख फॉलोअर्स रह गए हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव सात चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित किया गया है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव तीन आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव चार चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव एक छह रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात चार रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, खनन पुलिस के लिए बिहार सरकार ने कब तक आवेदन मांगे हैं? ऑप्शन ए 10 जनवरी 2024, ऑप्शन बी 20 जनवरी 2024, ऑप्शन सी 30 जनवरी 2024, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 30 जनवरी 2024। अगला सवाल, बिहार अवकाश Calendar 2024 में कितने दिनों की छुट्टियां मिल रही हैं? Option A 30, option B 50, option C 85, option D 93। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी तिरानवे। अगला सवाल, झारखंड में सीएम नीतीश की जनसभा कब आयोजित होने वाली है? ऑप्शन ए 21 जनवरी 2024, ऑप्शन बी 24 दिसंबर 2023, ऑप्शन सी 20 दिसंबर 2023, ऑप्शन डी 18 दिसंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 21 जनवरी 2024। अगला सवाल, टेक्सटाइल व लेदर इंडस्ट्री में बिहार में कितने करोड़ रुपए पर निवेश होने वाला है? ऑप्शन ए तीन हजार एक सौ उन्यासी दशमलव आठ एक करोड़, ऑप्शन बी छह सौ चौहत्तर दशमलव आठ एक करोड़, ऑप्शन सी सात सौ सत्रह दशमलव पाँच पाँच करोड़, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी छह सौ चौहत्तर दशमलव आठ एक करोड़। अगला सवाल, बिहार कैडर के कितने IAS अधिकारी training पर जाने वाले हैं? Option A 19 IAS, option B 20 IAS, option C 21 IAS, option D 22 IAS। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 19 IAS। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, गौरव शर्मा, नुनू गोलू कुमार, धीरज कुमार यादव, बाबूलाल मरांडी, ऋषिकेश शाह, रोहित कुमार, लालू प्रसाद, राजदीपक कुमार, ब्रजेश पंडित, रवि कुमार राम, सदुल्ला पलवी, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार मुंबई इंडियंस की कप्तानी की जिम्मेदारी रोहित शर्मा और हार्दिक पांड्या में से किसे दी जानी चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।